जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A to Z jobs में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी ऑफलाइन या ऑनलाइन फॉर्म निकलते हैं हम उसके बारे में आपको उचित जानकारी प्रदान करते हैं। जैसा कि मैंने आपको कल बोला था कि मैं itbp driver और ट्रेडमैन पर वीडियो प्रोवाइड करूंगा, तो उसी के संदर्भ में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आपके ट्रेडमैन के और मेडिकल के, ट्रेडमैन मेडिकल और ड्राइवर के मेडिकल हम वो हो चुके हैं, तो अब इनकी बात रह जाती है मेन लिस्ट की, जो मेन लिस्ट लगती है और ज्वाइनिंग की, जो ट्रेनिंग के लिए प्रोसेस स्टार्ट होता है। ट्रेनिंग आपको मैं बता दूं, ड्राइवर की भी और ट्रेडमैन की भी आपकी ट्रेनिंग भानु होगी, BTC Bhanu, basic training camp. यहाँ पर आपको बेसिक ट्रेनिंग कैंप में से आपको ट्रेनिंग देके फिर आपको अपनी यूनिट अलॉट कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद आपकी एक एडवांस ट्रेनिंग होगी। सभी पोस्टों के लिए सेम ट्रेनिंग प्रोसेस रहेगा। बात करूं ज्वाइनिंग की इनकी, तो ज्वाइनिंग आपकी अगले महीने में होगी। आप चाहे ड्राइवर हो या ट्रेडमैन से रिलेटेड हो, आपकी सभी की ज्वाइनिंग साथ होगी। अगले महीने में आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, शायद लास्ट तक, लास्ट तक आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो सकती है नेक्स्ट मंथ। अब रिजल्ट की बात करूं, मेन लिस्ट का रिजल्ट तो वो किस तरह बनेगा। अब मेन लिस्ट का रिजल्ट बनेगा आपका, चाहे आप एक्सटेंडेड में हो और मेन, दोनों को मिला के आपका रिजल्ट बनेगा। अगर मेन से बच्चे आउट हुए हैं, कोई ड्राइवर में हो या ट्रेडमैन में, अगर वो या तो मेडिकल देने नहीं गया है या किसी डॉक्यूमेंट की वजह से रिजेक्ट हो गया है या उसका कोई मेडिकल इश्यू हो गया जो नहीं क्लियर कर पाए, तो उनकी जगह कोई एक्सटेंडेड वाला है वो जगह ले लेगा और मेन लिस्ट में उसको जो लगेगी इन्हीं में से मेन लिस्ट लगेगी, उससे उनका सिलेक्शन हो जाएगा। कोई भी सेकंड लिस्ट नहीं लगेगी, कोई वेटिंग लिस्ट नहीं लगेगी, जो नेक्स्ट लिस्ट लगेगी वो मेन लिस्ट होगी, उन्हीं को ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। फिर उनके जो कॉल लेटर हैं, जो ज्वाइनिंग लेटर हैं, वो इश्यू कर दिया जाएगा कि आप आइए और ट्रेनिंग के लिए itbp जो कैंप है वो ज्वाइन कीजिए। ये था आपका itbp tradesman का और ड्राइवर का जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है ये। अब बात करूं मैं itbp की न्यू वैकेंसी की, तो itbp की न्यू वैकेंसी अभी sscgd के थ्रू आई है और जो न्यू वैकेंसी मैंने आपको कई बार मैं बता चुका हूं, जब तक ये दो भर्ती क्लियर नहीं होंगी आपकी न्यू वैकेंसी नहीं आने वाली। और जो न्यू वैकेंसी वो आपकी आएंगी दोबारा ट्रेडमैन की आएंगी, और जो मिनिस्टीरियल हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल और मिनिस्ट इनकी जो आपकी वैकेंसी है वो आएंगी जो प्लस टू पास में मांगी जाएंगी। साथ में itbp ने एक और बड़ा चेंज किया है कि पहले जो ट्रेडमैन में थे वो ट्रेड प्लस रिटर्न से बच्चों का सिलेक्शन होता था, लेकिन अब आगे जो सिलेक्शन होगा वो ओनली रिटर्न बेस पे होगा। ट्रेड टेस्ट आपको क्वालिफाइंग नेचर का ही होगा, जैसे आपने ड्राइवर में जो जो प्रोसेस हुई थी उसी प्रकार से आपका होगा कि आपका जो सिलेक्शन है वो रिटर्न पे होगा, ट्रेड टेस्ट सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। ड्राइवर का रिजल्ट सिर्फ आपका रिटर्न बेस पे बना है।
अब बात बताऊं एक्सटेंडेड वालों की, तो एक्सटेंडेड के बहुत से बच्चों का भी, बहुत से बच्चों का सेलेक्ट सिलेक्शन होगा। और सिलेक्शन इस वजह से होगा क्योंकि ये आपको पता दो हज़ार सत्रह अठारह की भर्ती चली हुई थी, तो बहुत से बच्चे हैं जो उनका और दूसरी पोस्टों पर सिलेक्शन हो चुका है। अब सिर्फ वही ज्वाइन करेगा जिसके पास और सेकंड ऑप्शन नहीं है, तो वही ज्वाइन करेगा। बात करूँ प्रमोशन की, प्रमोशन इनका सभी का सेम रहता है। आगे अभी कांस्टेबल रैंक पर हो आप, चाहे ट्रेडमैन हो चाहे ड्राइवर हो, उसके बाद हेड कांस्टेबल, फिर एसआई और एसआई। आप डिपार्टमेंटल के थ्रू भी डायरेक्ट प्रमोशन पा सकते हैं, अलग अलग एग्जाम देकर भी। तीन साल के बाद आप कमांडेंट का एग्जाम भी दे सकते हो। सैलरी की बात करूँ तो सैलरी सबकी सेम रहती है, बस जो चेंजेस आते हैं वो आते हैं रिस्क अलाउंस या एटीट्यूड, मतलब आपकी कैसी जगह पर पोस्टिंग है उसके अकॉर्डिंगली आपकी अलग अलग जो सैलरी वो दी जाती है। और फैसिलिटी बहुत प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे चिल्ड्रन फीस और क्वार्टर या एकोमोडेशन, मतलब बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको ration, free ration, medical facility ये दी दी जाती हैं। पैरामिलिट्री होगा, सिर्फ आपको एक पेंशन की जो स्कीम वो पेंशन नहीं मिलती है आपको, वो पेंशन बंद ही कर दी गई है। सिर्फ आपको जो कुछ पेमेंट है वो पेमेंट आपको बाद में दे देते हैं रिटायरमेंट के टाइम। ये था इसका। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, एक इसी साल इकतालीस एफ ए डी की वैकेंसी आई थी जो आर्मी में सिविलियन की थी, जिसमें आपकी मोटर मकै सॉरी हेड कांस्ट सॉरी जिसमें आपकी ट्रेडमैन मेट की, junior office assistant means clerk की, मटेरियल असिस्टेंट एम ए की, M T S multitasking staff की और फायरमैन की वैकेंसी निकली थी, जो इकतालीस F A D field ammunition depot था, जो ऑफलाइन फॉर्म निकले थे, आर्मी के अंतर्गत इनको रखा जाता है। इसमें आपकी टोटल चार सौ अट्ठावन वैकेंसी थी। उनके admit card हैं वो आने स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें आपके ट्रेडमैन के सभी के नेक्स्ट मंथ से आपका प्रोसेस स्टार्ट होगा। admit card आप अभी अभी आ रहे हैं, अगर किसका अभी तक नहीं आया तो वो भी थोड़ा वेट कर लीजिए, उनके भी admit card आने वाले हैं। प्रोसेस की बात बताऊं तो इसका प्रोसेस किस तरह से रहेगा। ट्रेडमैन और फायरमैन इन दोनों के आपके पहले फिजिकल होंगे। ट्रेडमैन में आपकी पंद्रह सौ मीटर की रेस है, फायरमैन में आपकी सोलह सौ मीटर की रेस है। छः मिनट का टाइम मिलेगा आपको दोनों में, छः छः मिनट का आपको टाइम मिलेगा। साथ में फायरमैन में आपको एक sixty three point five K G का कट्टा उठाना होगा, वहीं ट्रेडमैन में आपको फिफ्टी के जी का कट्टा उठाकर भागना पड़ेगा। इनके बाद ही जो क्वालिफाइंग है उनको साथ में एग्जाम डेट बता दी जाएगी, आपका इस डेट को एग्जाम है, आप वो एग्जाम उस दिन दे सकते हैं। अब बात करूँ जे ओ ए जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट हैं, उन जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का सबसे पहले आपका रिटर्न होगा। रिटर्न होने के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट के बाद आपकी मेन लिस्ट लगेगी। मटेरियल असिस्टेंट का सेम उसी तरह आपका एग्जाम होगा और इंटरव्यू होगा। तो अलग-अलग पोस्टों का अलग-अलग इन्होंने डेट रखी गई है, रिटर्न एग्जाम की भी और फिजिकल स्टैंडर्ड की भी। तो अगर अभी तक आप हल्की फुल्की रनिंग कर रहे थे तो अब टाइम आ गया कि आप अपना बूस्ट करें, क्योंकि वहाँ पर हाई एल्टीट्यूड होगा, थोड़ी ठंड भी होगी, तो ठंड में शरीर को थोड़ी ज़्यादा एनर्जी लगेगी, तो अपना अच्छी तरह से मेंटेन करें, रेस की तैयारी अच्छी करें। इसमें बता दूं तो मैं आपको इसमें ट्रेडमैन की आपकी 330 वैकेंसी थी, फायरमैन की 64, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की 20, मटेरियल असिस्टेंट की 19, एमटीएस की 11। इसमें ये आपकी वैकेंसी थी। अलग-अलग जो पोस्ट हैं उनके लिए अलग-अलग बहुत से बच्चों ने फॉर्म भर रखे हैं। तो मैं यही बोलूँगा कि सभी जाके आए। बहुत से बच्चों ने तो पांचों के पांचों फॉर्म भर रखे हैं, तो उनका तो एक ही महीना वहाँ लगने वाला है लद्दाख में। लद्दाख आपकी सारी प्रोसेस स्टार्ट होगी, बहुत बच्चे जाएंगे, तो अपनी तैयारी कर लीजिए। अगर रनिंग की नहीं कर रहे हो तो जल्दी स्टार्ट कर लीजिए, क्योंकि फायरमैन और ट्रेडमैन में आपकी रनिंग होगी। अब बाकी मैं आपको बता दूं एक बड़ी चीज़, वो क्या है, SSB driver और tradesman की जो 1500 कुछ वैकेंसी निकली थी उसके बारे में। उनके आपके जो फिजिकल हैं वो भी नेक्स्ट मंथ के एंडिंग तक स्टार्ट होने की उम्मीद है। सिर्फ उम्मीद है, उम्मीद इसलिए है क्योंकि एक नोटिफिकेशन आया था, वो अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैंने देखा था तो मैं उसको सेव नहीं कर पाया। मैंने सोचा वो सेव है, लेकिन वो सेव नहीं हुआ था। फिर बाद में मैंने सर्च किया तो नोटिफिकेशन नहीं मिला। उसमें यही था कि जो ड्यूटी अलॉट हो रही थी वो कि कहाँ पर कहाँ पर आपके फिजिकल होंगे और कौन कौन वहाँ पर कमांडेंट या जो स्टाफ होगा वो होगा। तो अब वो मेरे को मिल नहीं रहा, अगर मिलता तो मैं आपको ज़रूर दिखा देता। तो मैं उसमें यही था कि आपके जो फिजिकल हैं वो इस मंथ तक आपके admit card आ जाने थे, लेकिन वो अभी तक नहीं आए हैं, तो शायद प्रोग्राम आपका डिले हो सकता है, या तो आपके नेक्स्ट मंथ या नहीं तो उससे नेक्स्ट मंथ आपके हंड्रेड परसेंट वन आपके फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे। तो ड्राइवर और tradesman वाले जो भी बच्चे थे वो तैयार हो जाए, चाहे वैनिटरी का फॉर्म पर रखा हो, फिजिकल सबका होगा। पाँच किलो सॉरी चार पॉइंट आठ किलोमीटर की रेस है, अड़तालीस सौ मीटर, चौबीस मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। जो रेस में क्वालिफाई होंगे उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन साथ में होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपको नेक्स्ट स्टेज आपकी रिटन टेस्ट होगी। रिटन टेस्ट के बाद आपकी नेक्स्ट स्टेज ड्राइवर के लिए स्किल टेस्ट, मतलब चाहे जिस पोस्ट के लिए भी आप आपका स्किल टेस्ट होगा, then medical और then joining training. इस तरह से आपका जो प्रोसेस है वो प्रोसेस होने के वाले है, तो जल्दी जल्दी से आप अपनी रनिंग है वो स्टार्ट कर लीजिए। अब बहुत से बच्चों का और डाउट है कि सर मेरा वो बीमारी है, ये वो बीमारी है, क्या मैं एसएसबी की बात कर रहा हूँ, मैं tradesman का जिसका जो था बीमारी थी या नहीं थी, उनके मेडिकल हो चुके हैं, सभी को पता लग गया कि मेरा क्या पॉइंट था या क्या पॉइंट नहीं था, जिस पॉइंट का मेरा को डर था मैं उसमें निकला या नहीं निकला, वो सिस्टम अलग हो गया। SSB driver में बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि सर मेरा नौकनी है, क्या मैं अड़तालीस सौ मीटर की रेस कर पाऊंगा? आप बिल्कुल कर पाओगे अगर आप अच्छी तैयारी करोगे तो, चाहे आप नौकनी हो चाहे कुछ हो, आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन नौकनी रोकने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने दोनों घुटनों के पैर के बीच में तकिया रखकर सोएं, उससे आपका जो गैप है वो गैप कवर हो जाएगा।
ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ती हैं। आप कहीं भी मेडिकल के लिए जाए, आपके एक बहुत से बच्चों में हेमोग्लोबिन की कमी होती है तो हेमोग्लोबिन अपना मेंटेन करके रखिए। साथ में मैं आपको बताऊं, एक ऑफलाइन फॉर्म निकला हुआ है जो जाट रेजिमेंट में, जो जाट रेजिमेंट बरेली है, वहाँ पर आपकी वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें आपकी मल्टीटास्किंग स्टाफ और ट्रेडमैन ये भर्ती आपकी निकली हुई है। ग्रुप सी की भर्ती है, आर्मी के अंतर्गत आती हैं। सिविलियन, सिविलियन 18 से 25 साल तक फॉर्म भर सकते हैं। जनरल कैंडिडेट 18 से 28 भर सकते हैं। ओबीसी और 18 से 30 एससी एसटी जो कैंडिडेट है वो फॉर्म को भर सकते हैं। ऑफलाइन आपको फॉर्म भरना है, सभी डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको फॉर्म है वो पहुंचा देना है। ये थी आपकी, मैंने बता दिया इसमें ITBP का भी बता दिया, ड्राइवर का बता दिया, ट्रेडमैन का बता दिया, न्यू वैकेंसीज का बता दिया, साथ में ज्वाइनिंग बता दी, ट्रेनिंग भी बता दी, एसएसबी का बता दिया किस तरह से क्या होगा। एसएसबी का मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जिन ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रखा था तो इन्होंने सिर्फ लाइसेंस पुराना मांग रखा था कि आपका इतना लाइसेंस होना चाहिए, उसमें कोई स्पेशल अलग से एक्सपीरियंस नहीं मांग रखा था कि आपके पास एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। तो कहीं भी दुकान पे जाकर या कहीं जाकर पैसे मत लगाओ, अगर आपके पास ओरिजिनल है तो ठीक है, वरना एक्सपीरियंस बनवाने की आपको ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत क्यों नहीं है, इन्होंने सिर्फ 2 साल पुराना आपका लाइसेंस मांग रखा है, एक्सपीरियंस आपका नहीं मांग रखा। तो पैसे बर्बाद मत करो, ना ही टाइम बर्बाद करो। आपका जो 2 साल पुराना लाइसेंस है वही आपका चल जाएगा, आपको और कुछ कराने की ज़रूरत नहीं है। आपने जिस तरह ड्राइवर में अभी ITBP की ड्राइवर की वैकेंसी थी, इसमें जिन बच्चों ने दिया उनको पता कि एक्सपीरियंस की वैल्यू थी या नहीं थी, उन्होंने सिर्फ आपकी ड्राइविंग टेस्ट की वैल्यू थी। अगर आपको ड्राइविंग अच्छी कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, वरना एक्सपीरियंस की वजह से कोई आउट नहीं हुआ है। अगर आउट हुआ तो सिर्फ वही हुआ कि आपका लाइसेंस जब आपने फॉर्म अप्लाई किया था आपका लाइसेंस कितना पुराना था, वो आपके पास तब हैवी लाइसेंस था या नहीं था, ये चीज़ें देख कर ही आपको रिजेक्ट किया जा रहा था, वरना आपको रिजेक्ट किया नहीं, नहीं किया जा रहा था। तो दोस्तों ये जानकारी थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका फिर भी कोई डाउट और रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना डाउट छोड़ सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगा उसको कि जल्दी से जल्दी मैं उसका सॉल्यूशन कर पाऊँ। तो जय हिंद, जय भारत।